ओपो f21 pro आज मैं करूँ इसका केमरा टेस्ट बैक केमरे की बात करूं तो 64 MP मेंगा पिक्सल का माइक्रो लेंस और 2 MP का बुके एफेक्ट वाल आपको केमरा देखने हो मिल जाएगा सेल्फी केमरे की बात करूं 32 MP का Sony IMX 709 फ्लेक्शिप केमरा सेटप आपको देखना मिल जाएगा बैक और फ्रेंट दोनों में ही और सारे मोड में नहीं हम पर टेस्ट किया चाहिए वह पोटेट हो चाहिए स्लो मोशन हो चाहिए माइक्रो लेंस हो और माइक्रो लेंस तो काफ 32 MP का है कुछ इस तरह से इंडोर कंडिशन में लेता है आगे हम लोग आउटडोर की भी देखेंगे और इंडोर में भी इसने काफी अच्छी फोटो लिए चलिए आउटडोर की बात करते हैं यह वाला जो लेंस है 64 MP से लिया हुआ है फोटो यहाँ पर आप डीटेल कलर से अच्छी मेंटेन की है और दिखने में काफी प्रोफेशनल यह शॉट लग रहा है जब मैं फोटो क्लिक कर रहा था तब तो पुरा वाइट वाइट दिख रहा था लेकिन फोटो क्लिक होने के बाद HDR रेंज ने से काफी अच्छा काम किया है डायने को रेंज भी इसकी अच्छा सेंसर यहाँ पर कुछ और फोटो देख सकते हो आप 2X करके भी लेते हो तो बड़िया फोटो जा जाती है बेग्रांड अटोमेटिक ब्लर हो रहा है विदाउट पोट्रेट तो यह एक अच्छी सेंसर की बात होती है क्योंकि 64 मेगा पिक्सल का में लेंस से कुछ कुछ इस तरह से आता है पोट्रेट शोट इसके तो पोट्रेट शोट हो काफी अच्छे क्योंकि बूके फ्लेयर पोट्रेट का यहाँ पर एक ऑप्शन आता है जो बिल्कुल डीसलर जैसा आपको एक फील देता है बेग्राउंड में ब्लर होने के बाद तो यहाँ पर है इसी तरह क्या आप भी फोटोस केप्चर कर सकते हो अगर आपके पीछे ग्री है या फिर पेड वगरा है तो काफी अच्छे शोट निकल कर आते इसपेशल ट्री है तो बहुत बढ़िया देखों यहाँ पर कितना बढ़िया शोट आया सेलफी 32 मेगा पिक्सल का है कुछ इस तरह से आपको सेंपल देखने को मिल लाएंगे अच्छी डीटेल मेंटेन करता है डानेमिक रेंज भी अच्छी है डारेक्ट पिछे संथा केमरा लेंस पर उसकी लाइट आ रही थी फिर भी यह रिजल निकल कर दिया तो काफी अच्छी बात है अब यहाँ पर आप एक रिफ्रेंस आ गया है कलर्स का क्वालिटी का और बेग्राउंड ब्लर का अब यही फोटो सेम कंडिशन पर सेम जगे से कुछ इस तरह से दिख रही तो बहुत ही नेक्स लेवल आप सेलफी ले सकते हो इससे अगर पोट्रेट इफेक्ट में लेना है यहाँ पर आप देखो माइक्रो लेन्स जो यह एक पत्ती है यह चोटी सी पत्ती जिसको इसने मिगनिफाई करके यह रिजल दिया है आप एक एक चीज एक डीटेल देख सकते हो जबकि यह हम शायद ही कभी देख पाते नॉर्मल आको से तो यह एक अच्छी चीज यहाँ पर आपको मैं दिखा भ बहुत ही शांदार तरीके से मैं आपको पहले दिखा देता हूं कि यह जो पत्ती है इस पर मैं आपको फोकस करके दिखा देता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरह की रिजल्ट यह निकाल कर दे देता है यह काफी अच्छी बात है एक नॉर्मल फोन में होना आप यहाँ पर देख सकते हो जो कि काफी अच्छी बात है यूनिक बनाता इस फोन को DSLR जैसे फीचर आपको इसमें देखने को मिलिए आगे बढ़ते हैं यह वाला शोट आप देख रहो यह भी माइक्रो लेंस से लिया हो यह शायदि आप जच पर करो कि क्या है यह एक और शोट यह मेरा शूज जो था यह आप यहलो यहलो कलर की टेक्शर देख रहो इसको इसने मेगनिफाय करके यह शोट लियो है एक एक धागा ऐसा लग रहा है जैसे बहुत बड़ी बड़ी रस्तियां हो तो यह काफी अच्छा इसने काम किया है आप जूम की शोट की बात कर तो 1080p 30fps तक का ही इसमें वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है तो यहाँ पर आप देख सकते कुछ इस तरह से रिजल्ट है साथी साथ कोई स्टेबलेशन नहीं है लेकिन फिर भी वीडियो काफी स्मूध बना है और ज्यादा शेक नहीं देखने को मिला तो यह मैंने ए आपको नॉर्मल 30fps मिलता है और कोई सब्पोर्ट नहीं है इस्टेबलेशन का लेकिन फिर भी इसने अच्छ रिजल्ट निकाल कर दिये यह मुझे परसनल लेवल पर काफी बढ़िया चीज लगी है आपको कैसी लगी कमेंड में जरूर बतना चलि आगे बढ़ते हैं कुछ ऑटोफोकस या कलर सेचुरेशन देखना हूँ तो यह ऑटोफोकस भी इसका फास्ट है कोई सा इश्यू देखने को नहीं मिला है हाँ बहुत छोटी बारिक चीज होगी तो थोड़ा सा ऑटोफोकस में प्रोब्लम आ सकता है बट बड़ी चीजों पर नहीं आता है यह में देखो इसने कितना की इंषा किया हुए यह व्लू वाला हिस्सा और यह जोटी सी जो चीप है उसको इसने इतना मेंधिनिफाय करके दिखा तो बहुत ही नेक्स लेवल है स्लो उनिवां डेख सकते हो और पोट्रेट की बात करें तो काफी जादा डारेक सनलाइट में अगर आप फोटोस लेते हो तो इस तरह की रिजल्ट यह प्रोड्यूस करता हूँ जो की काफी बढ़िया लगे मुझे आपको कैसा लगा इसका केमरा जरूर बताना और इसका मैं डेडिकेटेड नाइट तो वीडियो बसनता है तो लिक कर देनी चैनल पे नवा है तो सब्सक्राइब करके विडियो में